हमेशा कोई रहे न रहे लेकिन महबबतें जिन्दा रहती हैं महबबत का जादू कभी खत्म नहीं होता और महबबत जब बॉलिवड की सितारों की हो तो फिर तो जैसे हमेशा के लिए अमर ही हो जाती है जब जब बॉलिवड के महबबत का जिक्र होता है इश्क का जिक्र होता है प्यार का जिक्र होता है तो एक नाम जहन में सबसे पहले आता है ये नाम है अमिताब और रेखा का अपनी महबबत को भले ही इन दोनों ने कभी कुबूल नहीं किया हो लेकिन इन दोनों का नाम बॉलिवुड के सबसे बड़े इश्क बाजों में शुमार किया जाता है भले ही अमिताब और रेखा की महबत की दास्ता अधूरी रह गई लेकिन इनकी महबत की कहानी के बिना बॉलिवुड में इश्क की कहानिया कभी पूरी नहीं होंगी जब अमिताब और रेखा ने साल 1976 में पहली बार फिल्म दो अंजाने में एक साथ काम किया था तो दोनों ने कभी सोचा नहीं होगा कि ना तो अब ये एक दूसरे से अंजाने रहेंगे और ना ही दुनिया इन दोनों की महबत के किस्तों से अंजानी रहेगी रेखा से मुलाकात के तीन साल पहले 1973 में ही अमिताब की शादी हो चुकी थी एक साथ फिल्मे करते करते अमिताब और रेखा एक दूसरे के करीब आते गए और फिर धीरे इन दोनों की गिंती बॉलिवुर्ट की सबसे काम्याब जोडियों में से होने लगी जब इश्क सूपर स्टार्ट का हो तो इसे छिपाना नामुम्किन हो जाता है 22 परवरी 1980 को रिशी कपूर और नीतू सिंग की शादी पर माथे पर सिंदूर लगा कर रेखा पहुँची लेकिन ये सिंदूर किसके नाम का था इस बात का खुलासा रेखा ने कभी नहीं किया अमिताब और रेखा के अफेर के किस्ते मिर्च मसाले के साथ हर अखबार और हर मागजीन की सुर्खियां बनने लगे और फिर इनकी महबत के किस्ते वहां तक भी पहुँच गए जहां तक नहीं पहुँचने चाहिए थे यानि जया बच्चन तक 1980 में ही फिल्म मागजीन स्टार डस्ट में छपे एक लेक के मताबिक रेखा लोगों को अमिताब के साथ अपने रिष्टे के बारे में इशारा देने के लिए अजीब अजीब सी हरकतें करती थी स्टार डस्ट में छपे इस लेक के मताबिक रेखा ने एक स्टोर में जाकर ये भी बताया कि वो माँ बनने वाली है अमिताब और रेखा के अफेर की खबरें जिस समय जोरों पर थी उस समय जाया बच्चन ने इन खबरों से परिशान होकर रेखा को डिनर पर बुलाया ये बात रेखा ने खुद अपने एक इंटरव्यू में बताई थी जो उन्होंने फिल्म पत्रे का स्टार डस्ट को दिया था 1977 में फिल्म मागजीन स्टार डस्ट में छपे लेक के मताबिक रेखा थोड़ी घबराई हुई जया बच्चन के घर डिनर के लिए गई वो सोच रही थी कि या तो जया गुस्से में उन पर चीखेंगी चिलाएंगी या फिर प्यार से उन्हें समझाने की कोशिश करेंगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ जया ने बड़े आराम से उन्हें शानदाः डिनर करवाया उनसे अपने बंगली की सजावत की यानि सारी बाते हुई सिवाए अमिताब बच्चन के जिकर के और डिनर के बाद रेखा वापस चली गए लेकिन डिनर के बाद जब रेखा वापस जा रही थी तो जया ने उन और इसी दौरान 1980 में आई एक खबर ने बॉलिवुड में धमाका कर दिया निर्माता निर्देशक यश चोपडा ने एलान किया कि उनकी अगली फिल्म सिलसिला में लीड रूल्स में होंगे अमिताब, रेखा और जया बच्चन मीडिया में खबरे आई कि इस फिल्म में साफ काम करने के लिए खुद अमिताब ने रेखा और जया से बात की थी क्योंकि साफ काम करके ये साबित हो सकता था कि रेखा और जया में कोई अनबन नहीं है और इस बात से अमिताब रेखा के अफेर की खबरों पर भी लगाम लग जाएगा फिल्म सिलसिला में अमिताब और रेखा एक नहीं हो पाते और रियल लाइफ में भी इस फिल्म के बाद वो कभी साथ नहीं दिखे कुली की शूटिंग के दौरान हुए हाथ से के बाद खबर छपी कि रेखा भी अमिताब का हाल चाल जानने अस्पताल पहुंचे थी लेकिन उन्हें अमिताब से मिलने नहीं दिया गया रेखा को इस घटना से बेहत धका लगा एक मागजीन को दिये बयान में उन्होंने कहा सूचिए मैं उस शक्स को ये नहीं बता पाई कि मैं कैसा महसूस कर रही हूँ मैं ये महसूस नहीं कर पाई कि उस शक्स पर क्या बीट रही है मुझे मौत मन्जूर थी पर बेबसी का ये एहसास नहीं मौत भी इतनी बुरी नहीं होती होगी इस बयान से साफ था कि अलग होने के बावजूद रेखा के दिल में अमिताब के लिए प्यार कम नहीं हुआ था वहीं अमिताब ने इसके बाद भी इस रिष्टे की बात को हमेशा ना कारा उनके मताबिक तो रेखा बस उनकी को स्टार थी इससे ज्यादा कुछ नहीं अभी विडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपची नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मस्पालेदार खबरों के साथ बाई बाई